नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्व इकोनॉमिक्स का सेकेंड टर्म के Model Paper Set 2 के solution को देखेंगे प्यारे बच्चों। इससे पहले हम लोगों ने इकोनॉमिक्स के सेट 1 का solution को देख लिया है। अगर आपने सेट 1 के solution को नहीं देखा है तो आप चैनल से विजिट करके देख सकते हैं, या तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग वहां से भी जाकर के देख सकते हैं। साथ ही साथ इस चैनल के माध्यम से हिस्ट्री के सेट 1 और सेट 2 का solution को भी अपलोड कर दिया गया है और ज्योग्राफी के भी सेट 1 का अपलोड कर दिया गया है। आप लोग का सब्जेक्ट ये है तो आप लोग भी इस सब्जेक्ट का solution को जाकर के देख सकते हैं प्यारे बच्चों, ठीक है ना। तो अभी कुछ देर बाद Geography के सेट 2 का भी solution अपलोड कर दिया जाएगा। तो अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे प्यारे बच्चों, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से सभी subject Hindi elective, English core, English, English elective, Hindi core, सभी सब्जेक्ट का पॉलिटिकल साइंस का Model Paper नहीं आया हुआ है, आएगा तो उसका भी solution करवाया जाएगा। तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्नों को, क्योंकि आप लोगों ने जनरल इंस्ट्रक्शन यानी कि समय निर्देश को पहले सेट में मैंने बता दिया है, तो इस पर टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग सीधे प्रश्नों पर चलते हैं।
आपका कोई क्वेश्चन हो या डाउट हो या किसी प्रकार का कॉन्सेप्ट हो या बोर्ड परीक्षा, जेईई, नीट, इन सारों सवालों का जवाब आपका अपना filo App देने जा रहा है। बता दें कि 24/7 आपको ये जवाब देगा। बस आपको तीन इजी सिंपल स्टेप फॉलो करना। सबसे पहले आपको नीचे लिंक प्रोवाइड कर दी गई है, बस आपको मोबाइल नंबर या प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको साइन अप करते ही आपको यहाँ पे क्वेश्चन पेपर को अपलोड करना है, यहाँ पे फोटो क्रॉप करके खींच के उसके बाद आपको अपलोड करते ही 60 सेकंड के अंदर ही इंडिया के टॉप फैकल्टी से जोड़ देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
थैंक यू सर। तो आज ही filo App डाउनलोड कीजिए, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है और हमारा रेफरल कोड यूज करोगे तो आपको 10% का डिस्काउंट इंस्टेंट देखने।
देखिएगा प्यारे बच्चों, यहाँ पे सेक्शन ए में आपका 7 प्रश्न है। वही 7 प्रश्नों में से मात्र 5 प्रश्नों का उत्तर आपको देना है जो आप अच्छा से जानते हैं। और प्रत्येक प्रश्न में कितना नंबर रहने वाला है, 2 नंबर। तो ज्यादा आपको नहीं लिखना है क्योंकि डेढ़ ही घंटा आपके पास समय रहने वाला है और आपका और भी 5-5 नंबर का भी प्रश्न रहेगा, ठीक ना। तो देखिए पहला प्रश्न आपका है, आर्थिक एजेंट कौन होते हैं? तो आर्थिक एजेंट परिवार जो उपभोक्ता होती है, जो उपभोग करती है वस्तुओं का, कंपनियां जो वस्तुओं का निर्माण करती है निर्माता, और बाजार और राज्य, ठीक ना, जो विभिन्न तंत्रों के माध्यम से बाजार के कामकाज को विनियमित करते हैं, वे सबसे महत्वपूर्ण आर्थिक एजेंट होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं परिवार, कंपनियां, ये सब सबसे महत्वपूर्ण आर्थिक एजेंट होते हैं, यही सब आर्थिक एजेंट है प्यारे बच्चों। क्लियर है आप लोग यहाँ तक? उसके बाद दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न आपका बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है प्यारे बच्चों, ये आपका बोर्ड में 100% आने वाला है।
क्योंकि ये राष्ट्रीय आय आपका है, ये पिछले वर्षों के अगर प्रश्नों को देखें तो वहां भी, भी ये प्रश्न आता था, ठीक ना। तो देखिए राष्ट्रीय आय किसे कहते हैं आप लोग समझिए। राष्ट्रीय आय का मतलब ये हो गया किसी देश के निवासियों के द्वारा, यानी कि उस देश के व्यक्तियों के द्वारा, जनता के द्वारा एक वर्ष में, एक वित्तीय वर्ष, वित्तीय वर्ष कहां से कहां तक होता है प्यारे बच्चों? वित्तीय वर्ष का मतलब ये हो गया एक मार्च से लेकर के, सॉरी एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च, कब? इकतीस मार्च, ये आपका वित्तीय वर्ष हो गया। और सामान्य वर्ष आपका क्या हो गया? एक जनवरी से लेकर के एक जनवरी से लेकर के इकतीस दिसंबर तक आपका सामान्य वर्ष हो गया, ठीक ना। तो एक वित्तीय वर्ष के दौरान जितने भी वस्तुओं का उत्पादन करता है और सेवाओं का उत्पादन करता है उसके शुद्ध मौद्रिक मूल्य प्लस जो विदेशों से कमा रहे हैं, हमारे देश की जनता जो विदेश गए हैं कमाने के लिए, उसके द्वारा जो आय कमाया जाता है उनको जोड़ देंगे तो वही क्या हो जाएगा, राष्ट्रीय आय जाएगा, आय हो जाएगा और वही देश का आय हो जाएगा प्यारे बच्चों। वही यहाँ पे लिखा गया है किसी देश के निवासियों द्वारा एक वर्ष की अवधि में उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं के बाजार मूल्य के योग को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। राष्ट्रीय आय की गणना के लिए विदेशों से प्राप्त आय को घरेलू आय में जोड़ा जाता है, यही यहाँ पे लिखा गया प्यारे बच्चों, जो विदेशों से आय प्राप्त करते हैं उसे भी जोड़ा जाता है। तो इसको हम देखिए यहाँ पे टेक्निकल भाषा में है तो मैथमेटिकल भाषा में इसको आपको इस तरह से ये लिखना बहुत ही ज्यादा जरूरी प्यारे बच्चों, ये आपको जरूर लिखना है और इस तरह से आपको घेर देना है, ठीक ना। देखिए राष्ट्रीय आय बराबर जो यहाँ पे आप तीन लाइन में लिखे ना, वो यहाँ पे एक ही लाइन में दर्शाया जा रहा है। राष्ट्रीय बराबर आय बराबर घरेलू आय प्लस विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय। क्लियर है आप यहाँ तक? और ये दो पॉइंट आप लोग और लिख सकते हैं। देखिए तीन नंबर में ये आ जाए तो ये दोनों पॉइंट आपको लिख देना है, ठीक ना। तीन नंबर में अगर आ जाए तो आप इसे भी लिख दीजिएगा। राष्ट्रीय आय एक वर्ष की अवधि में प्राप्त आय के कुल आय, कुल साधन आय को दर्शाता है, यानी कि कुल हम कितना कमा रहे हैं ये आपको एक साल में वो दर्शा रहा है। राष्ट्रीय आय देश की आर्थिक उन्नति को मापने का एक सशक्त माध्यम है। ये सबसे महत्वपूर्ण माध्यम है प्यारे बच्चों कि एक देश एक साल में कितना कमा रहा है, उसकी आर्थिक स्थिति क्या है, ये राष्ट्रीय आय से पता चल जाता है, ठीक ना। क्लियर है आप लोग यहाँ तक? तो तीन नंबर आएगा तो इसको भी लिख देना है और दो नंबर में सिर्फ आपको इतना ही लिखना है और इसको इस तरह से घेर देना है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको जरूर घेरना है, ठीक है। उसके बाद देखिए नगद निधि अनुपात सी आर आर, इसका मतलब हुआ कैश रिजर्व रेशियो से आप क्या समझते हैं। देखिए कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है प्यारे बच्चों, जिसके कोई भी बैंक के पास जितना धन होता है ना, जितना पूंजी होता है, उसका एक निश्चित अनुपात में आपके रिजर्व बैंक यानी कि केंद्रीय बैंक के पास रखना पड़ता है, ताकि बैंक भाग ना जाए भाई, बैंक भाग ना जाए, इस वजह से उसको जमा करना पड़ता है। उसी को क्या कहते हैं, नगद निधि अनुपात कैश रिजर्व रेशियो कहते हैं। उसी को यहाँ पे देखिए लिखा गया है नगद आरक्षी अनुपात तो नगद निधि अनुपात कैश रिजर्व रेशियो CRR एक निश्चित अनुपात होता है जिस अनुपात में बैंकों को अपने पास उपलब्ध नकदी का कुछ हिस्सा केंद्रीय बैंक के पास जमा कर रखना पड़ता है। मान के चलते कितना बैंक के पास दस रुपया, ठीक ना, दस रुपया नगद है, उनमें से मान के चलते दस नियम रहता है कि दस परसेंट या तो बीस परसेंट आपको रखना पड़ेगा, ये बदलते रहता है, ठीक ना। दस परसेंट मान के चलते नियम है, तो एक रुपये का दस रुपये का दस प्रतिशत कितना हो गया, एक रुपये हो गया। तो एक रुपये आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास आपको जमा करना पड़ेगा प्यारे बच्चों। यही था आपका सीआरआर, क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, सरकारी बजट से आप क्या समझते हैं? देखिए प्यारे बच्चों, सरकार द्वारा जो बजट पेश किया जाता है उसी को सरकारी बजट कहा जाता है। अपने घर का बजट नहीं समझिएगा, सरकार द्वारा बजट का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों? बजट का मतलब ये होता है प्यारे बच्चों कि ये अनुमान लगाते हैं कि एक वर्ष में हमारा कितना पैसा आएगा, कितना हमें प्राप्त होगा और कितना खर्च होगा। उसी को देखिएगा, एक फरवरी को प्रत्येक साल लोकसभा में बजट पेश किया जाता है, ठीक ना। कौन करते हैं? वित्त मंत्री करते हैं। देखिए वही यहाँ पे लिखा गया है, आकलन होता है, ठीक ना। सरकारी बजट आने वाले वित्तीय वर्ष के लिए सरकार की अनुमानित प्राप्तियाँ, यानी कि उसे कितना आय प्राप्त होगा और व्यय कितना व्यय उस मतलब खर्च करना पड़ेगा, का वार्षिक वित्तीय विवरण होता है। इसी को क्या कहते हैं? सरकारी बजट कहते हैं। या तो दूसरे शब्द में आप इसे भी कह सकते हैं कि किसी एक वित्तीय वर्ष में सरकार की आय तथा व्यय के आकलन के को बजट कहते हैं। इसी को सरकारी बजट कहते हैं कि आकलन किया जाता है कि कितना वे आय इनकम प्राप्त होगा और उसका कितना खर्च होगा। इसी को क्या कहते हैं? उसी बजट को सरकारी बजट कहा जाता है प्यारे बच्चों, जो सरकार के द्वारा पेश किया जाता है। पांचवा प्रश्न है आपका, राजस्व प्राप्तियों से आप क्या समझते हैं? राजस्व प्राप्तियों से आप क्या समझते हैं? तो देखिएगा प्यारे बच्चों, राजस्व प्राप्तियां विमुद्रीकरण क्या है, जिसने ना तो देयता उत्पन्न होती है, जिससे ना तो जिससे होगा, जिससे ना तो देयता उत्पन्न होती है और ना ही उसे परिसंपत्तियों में कमी आती है प्यारे बच्चों। राजस्व मतलब जो हो गया इनकम टैक्स, टैक्स टैक्स से जो प्राप्तियां होती है प्यारे बच्चों, उसी को क्या कहते हैं? राजस्व प्राप्तियां कहते हैं। आप लोग समझ सकते हैं, यहाँ पे देखिए लिख दिया है, ना तो इससे देयता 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 उत्पन्न होता है और ना ही इससे परिसंपत्तियों का में कमी आता है प्यारे बच्चों। ना ही इससे जो प्राप्त करते हैं उसे किसी को देना पड़ता है और ना ही इससे क्या होता है, जो परिसंपत्ति है सरकार की उसमें कमी आता है। क्लियर है आप लोग यहाँ पे। उसके बाद है छठा प्रश्न, समग्र मांग, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप लोग टिक कर लीजिएगा, ठीक ना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है समग्र मांग। देखिए आय व रोजगार, यहाँ पे आय होगा, ठीक ना, आय व रोजगार के स्तर पर एक साल में अर्थव्यवस्था में जो वस्तुओं और सेवाओं की मांग की जाती है उसे समग्र मांग कहते हैं। समझ लिए, एक साल में जो संपूर्ण मांग किया जाता है सभी व्यक्तियों के द्वारा किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए, तो वही क्या हो जाता है, समग्र मांग हो जाता है। समग्र का मतलब समझ लिया आप, संपूर्ण मांग, लेकिन एक साल में, एक दिन में संपूर्ण मांग नहीं, एक साल में, एक वित्तीय वर्ष में जो पूरे देश के द्वारा जो मांग किया जाता है प्यारे बच्चों, उसी को समग्र मांग कहा जाता है। क्लियर है यहाँ?
सेक्शन ए का सातवां प्रश्न प्यारे बच्चों, और ये लास्ट प्रश्न है। देखिए ये भी आपका दो नंबर का है, ठीक ना। तो इतना लिखिएगा, देखिए वहां शुरू में ही लिखा गया है, एक वाक्य या तो एक वर्ड में लिखे, दो नंबर आपको मिल जाएगा, बहुत ही आसान है इस बार। देखिए दो या दो से अधिक देशों के बीच की बीच किसी निश्चित अनुपात में होने वाले आयात व निर्यात के अंतर को व्यापार शेष या व्यापार संतुलन कहा जाता है, ठीक ना। ऐसा कंफ्यूज मत हो जाइए कि व्यापार शेष किसको कहा जाता है, व्यापार शेष और व्यापार संतुलन दोनों एक ही है, ठीक ना। वहां क्वेश्चन आ जाएगा कि व्यापार शेष से आप क्या समझते हैं, तो पगला जाइएगा, दोनों एक ही है। इकोनॉमिक्स में तीन चार नाम है, क्लियर आपको रहना है, ठीक ना, कॉन्सेप्ट के साथ। तो देखिए प्यारे बच्चों, इसका मतलब ये हुआ कि जो दो देशों के बीच, अगर भारत और पाकिस्तान के बीच, भारत और चीन के बीच जो व्यापार हो रहा है प्यारे बच्चों, वो चीन क्या कर रहा है, हम लोग देश से भी खरीद रहा है और हम लोग हम लोग भी क्या कर रहे हैं, चीन से खरीद रहे हैं प्यारे बच्चों, ठीक ना। हम लोग भी चीन से क्या कर रहे हैं, खरीद रहे हैं। तो इसी के बीच जो अंतर होती है, आयात और निर्यात के अंतर को ही क्या कहा जाता है, व्यापार संतुलन या तो व्यापार शेष कहा जाता है। देखिए व्यापार शेष दो प्रकार का होता है प्यारे बच्चों, एक प्रतिकूल व्यापार शेष संतुलन और एक होता है अनुकूल व्यापार संतुलन। जिसमें आयात अधिक होगा, जिसमें आयात अधिक होगा प्यारे बच्चों, उसे प्रतिकूल कहेंगे, ठीक ना। उसको क्या कहेंगे, प्रतिकूल व्यापार शेष। मान के चलते चीन से हम लोगों ने सौ करोड़ का निर्यात किया, निर्यात के मतलब चीन को हम लोगों ने सौ करोड़ बेचा और हम लोगों ने पचास करोड़ का, पचास करोड़ का ही सामान वहां से लाया, तो ये क्या हो गया, अनुकूल हो गया, हमारे अनुसार हो गया, हमको पचास करोड़ का फायदा हो रहा है, वो सौ करोड़ का ले गया हमसे यहाँ पे और पचासी करोड़ का हम उससे खरीदे, तो ये हमारा क्या हो गया, पचास करोड़ का प्रतिकूल हो, सॉरी अनुकूल हो गया, ठीक ना, क्लियर है। और इसी का उल्टा हो गया आपका प्रतिकूल। उसके बाद है ये तीन नंबर का आपका प्रश्न है, तो इसको बड़ा लिखना है, ठीक ना। देखिए उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में की विश्व महा, की महामंदी का वर्णन कीजिए। देखिए उन्नीस सौ उनतीस से बत्तीस तैंतीस तक एक बहुत ही बड़ा महामंदी आया था प्यारे बच्चों, ठीक ना। इससे लाखों का नुकसान हुआ था, बहुत लोग बहुत बर्बाद, एक तरह से बर्बाद, बाजार एक तरह से बर्बाद हो गया। उसके बाद अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्रियों को यानी कि इकोनॉमिस्ट को ये सोचने पर मजदूर हो गया, मजबूर हो गया कि समष्टि अर्थशास्त्र को भी लाया जाना चाहिए कि हमें संपूर्ण समाज, संपूर्ण देश के लिए सोचना पड़ेगा। तो देखिए उसके वर्णन हम लोग करते हैं। देखिए यहाँ पे अगर आप पॉइंट बना के लिखते हैं इस तरह से, यहाँ पे दे दीजिएगा अंडरलाइन और पॉइंट बना के लिखिएगा, ज्यादा नंबर मिलेगा। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में पहला पॉइंट है आपका, विश्व में एक गंभीर स्थिति महामंदी को जन्म लिया। यह महामंदी 1933 तक बनी रही। कब से? उन्नीस सौ उनतीस तक ले 1933 तक बना रहा। इस विश्वव्यापी महामंदी की घटना ने परंपरावादी मान्यता को चूर चूर कर दिया। इस महामंदी के कारण अमेरिका के देशों में निर्यात और रोजगार के स्तर में भारी गिरावट आया। प्यारे बच्चों, बहुत ही लोग बेरोजगार हो गए। सभी पहले क्या चल रहा था, व्यष्टि अर्थशास्त्र चल रहा था। उस इसी महामंदी के बाद समष्टि अर्थशास्त्र का जन्म हुआ और किन्स ने अपनी पुस्तक क्या लिखा था, पुस्तक जो था किन्स का, आप लोग समष्टि अर्थशास्त्र वाला, उसी को किन्स को ही समष्टि अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। उसका पुस्तक को आपको कमेंट में करना है, ठीक ना। आगे तो मैं बताऊंगा ही, देखिए तब तक आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक ना। दूसरा पॉइंट इसमें क्या है, इसका प्रभाव दुनिया के अन्य देशों पर भी पड़ा। बाजार में वस्तुओं की मांग में भारी गिरावट के कारण कई कार कारखाने कारखाने बंद हो गए तथा श्रमिक को कम से कम काम से निकाल दिया। क्या हुआ, श्रमिक को भी बेरोजगार हो गए और उसे काम से निकाल दिया प्यारे बच्चों। यानी कि जब फैक्ट्री में उत्पादन होगा ही नहीं, खरीदने वाले लोग होंगे ही नहीं, तो वहां पे रोजगार कहां से मिलेगा, क्या करेंगे रख के। वही है। तीसरा पॉइंट है, संयुक्त राज्य अमेरिका में उन्नीस सौ उनतीस से 33 तक बेरोजगारी की दर 3% से बढ़कर के 25% तक हो गया। अभी भारत में कितना है, लगभग 10% के आसपास बेरोजगारी का दर है प्यारे बच्चों, 10 से 15% है, क्लियर डेटा नहीं बदलते रहता है, ठीक है ना। इस अवधि के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका के में समस्त निर्गत में लगभग 33% की जो निर्यात कर रहा था प्यारे बच्चों, उसमें 33% की गिरावट आ गई। 33% बहुत होता है, आप लोग समझिएगा नहीं कि 100 में 33 से गिरावट हुआ है सर, बहुत होता है प्यारे बच्चों, बर्बाद, बाजार को बर्बाद कर दिया, ठीक ना। देखिए चौथा पॉइंट है, मंदी में ऐसी गंभीर स्थिति ने अर्थशास्त्रियों को व्यष्टि अर्थशास्त्र के स्थान पर समष्टि स्तर पर सोचने को मजबूर और बाध्य कर दिया। व्यष्टि मतलब क्या होता था, एक कंपनी के लिए सोचा जाता था, एक व्यक्ति के लिए सोचा जाता था। व्यष्टि का मतलब होता है एक, और समष्टि का मत अर्थ होता है संपूर्ण, संपूर्ण समाज, संपूर्ण देश होता है। समष्टि का अर्थ होता है बड़ा स्तर पर सोचने को मजबूर कर दिया। उसी के बाद अर्थशास्त्र में समष्टि का जन्म हुआ प्यारे बच्चों। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, इन परिस्थितियों में जे एम किन्स होगा, केन्स, किन्स होगा, ठीक है ना, यहाँ पे केन्स लिखा गया है, किन्स होगा की पुस्तक रोजगार, ब्याज और मुद्रा का सामान्य सिद्धांत 1936 में प्रकाशित हुई, जिससे समष्टि अर्थशास्त्र जैसे विषय का उद्भव हुआ। तो उस पुस्तक का नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, गूगल में सर्च कीजिए सम, समष्टि जे एम किन्स के पुस्तक समष्टि अर्थशास्त्र जो है, जिसमें लिखा गया है, उस पुस्तक का नाम क्या है, क्योंकि ये आपका एक दो नंबर में आ भी सकता है, ठीक ना, क्लियर है। नौ नंबर का आपका प्रश्न है प्यारे बच्चों, वस्तु विनिमय प्रणाली के किसी एक दोष का वर्णन करना है कि वस्तु विनिमय प्रणाली से जो कठिनाइयां उत्पन्न होती थी उनमें से एक कठिनाई का यहाँ पे आपको वर्णन करना है, ठीक ना। तो पहले आप लोग समझिए कि वस्तु विनिमय प्रणाली किसे कहते हैं, इसमें क्या होता है। देखिए वस्तु विनिमय, विनिमय का मतलब क्या होता है, लेन देन। तो वस्तु विनिमय प्रणाली में क्या होता था, आज हम लोग क्या करते हैं, कोई भी सामान खरीदते हैं तो उसके बदले क्या करते हैं, पैसा देते हैं, ठीक ना, पैसा देते हैं। लेकिन पहले क्या होता था, पैसा जब मुद्रा का चलन नहीं हुआ था तो वस्तु, अगर मान वस्तु के बदले वस्तु दिया जाता था। मान के चलते हम चावल खरीदते हैं प्यारे बच्चों, चावल खरीदते हैं तो क्या चलते हैं, चावल के बदले पैसा नहीं देते थे हम लोग, चावल के बदले क्या दिया जाता था, उसको दूसरा वस्तु मान के चलते हैं दाल या तो आलू दे दिया जाता था, ठीक ना, दाल या तो आलू दे दिया जाता था, वस्तु के बदले वस्तु दिया जाता था, पैसा का प्रचलन नहीं था। तो इससे बहुत सारी कठिनाइयां उत्पन्न होने लगी प्यारे बच्चों। उनमें से एक कठिनाई का यहाँ पे वर्णन करना है, लेकिन मैंने दो कठिनाई लिख दिया है, आप लोग परीक्षा में एक भी लिखिएगा तो चलेगा, लेकिन तीन नंबर का है आप लोग दो लिख देना है, ठीक ना, तीन नंबर का ज्यादा लिखिएगा तो थोड़ा और फायदा होगा, लेकिन समय के अनुसार ही आपको लिखना है, बहुत ही ज्यादा नहीं लिख देना है। तो देखिए पहला कठिनाई इसमें क्या था, दोहरे संयोग का अभाव। देखिए वस्तु विनिमय प्रणाली के समय दोहरे संयोग का अभाव पाया जाता था, अर्थात जिस वस्तु के बदले जो दूसरे वस्तु की आवश्यकता होती थी उसका मिल पाना बड़ा कठिन था। इसका मतलब आप लोग समझिएगा।
दो व्यक्ति है, इस व्यक्ति के पास क्या है, मान के चलते हैं चावल है, ठीक ना, इस व्यक्ति के पास चावल है, ठीक, इसके पास चावल है यानी कि ये दूसरे को चावल देगा प्यारे बच्चों। और इसको आवश्यकता किस चीज का है प्यारे बच्चों, इसको आवश्यकता है दाल का, ठीक ना, इसको आवश्यकता है क्या, दाल का। ये क्या करेगा, दाल लेगा। और दूसरा व्यक्ति कौन है, बी, इसके पास क्या है प्यारे बच्चों, दाल है, इसके पास क्या है प्यारे बच्चों, दाल है प्यारे बच्चों। और इसको आवश्यकता है आलू का, इसको क्या चीज का आवश्यकता है प्यारे बच्चों, आलू का। देखिए यहाँ पे अलग कलर से आलू लिख देते हैं, ठीक ना। इसकी ए का जो जरूरत है प्यारे बच्चों, क्या जरूरत है इस, इसको क्या जरूरत है, दाल का। दाल तो इसके पास है ही, मतलब ये बी से दाल ले सकता है, लेकिन बी के पास क्या है चाहिए, बी को क्या चाहिए, आलू चाहिए, और इसके पास क्या है, चावल, यानी कि इनके जो संयोग है प्यारे बच्चों, ये संयोग इसके पास नहीं बैठ रहा है। बी ए को क्या आवश्यकता है, ए के पास क्या है, चावल, यानी कि ये दाल लेगा और चावल देगा प्यारे बच्चों, ठीक ना। और बी के पास क्या है प्यारे बच्चों, बी को आलू की, आलू है बी के पास और इसको दाल की आवश्यकता है। दाल तो मिल जा रहा है, लेकिन यहाँ पे ये क्या दे रहा है, चावल दे रहा है, इसको आलू की आवश्यकता है और इसको क्या दे रहा है, चावल दे रहा है। तो ये संयोग इस तरह से नहीं बैठ पा रहा था प्यारे बच्चों। अब क्या करेगा, ये दूसरे व्यक्ति को खोजेगा जिसके पास क्या है, जिसके पास, जिसको चावल चाहिए, ये अब क्या करेगा, ये खोजेगा जिसको चावल चाहिए प्यारे बच्चों, और इस, जिसके, जिसको चावल चाहिए और उसके पास क्या होना चाहिए, दाल होना चाहिए। इन दोनों का संयोग उल्टा अगर बैठ रहा हो तभी यह पॉसिबल हो पाता, लेकिन इस तरह से बहुत ही एक परसेंट संभव हो पा रहा था, इस वजह से यह बहुत ही बड़ा दोष इसका था। क्लियर है। उसके बाद देखिए सामान्य मूल्य मापक का भाव। देखिए वस्तु विनिमय प्रणाली के समय वस्तुओं के मूल्य मापक में की कोई निश्चित इकाई नहीं होती थी कि एक किलो दो किलो, मान के चलते हैं एक किलो आलू का दाम बीस रुपया है तो एक किलो चावल का दाम तीस रुपया है, ऐसा नहीं हो पाता था। देखिए इसका क्या हो रहा था, मूल्य मापक की इकाई नहीं थी, जिसके पास जो वस्तु होती थी उसी उसी में दूसरे वस्तुओं का मूल्य को व्यक्त कर दिया जाता था। मान के चलते अभी क्या है, चावल का दाम है, चावल का दाम है कितना, चालीस, बीस रुपए किलो, ठीक ना, बीस रुपए किलो हो, और आलू का, आलू का दाम है दस रुपए किलो। अभी दस रुपए किलो आलू है प्यारे बच्चों, तो क्या करता था, ये एक किलो आलू लेता था, एक किलो चावल ले लेता था, जो चावल देता था उसको घाटा लग जाता था, एक एक किलो बांट लिया उन लोग, ठीक ना। लेकिन क्या हो जाता था, जो चावल लेता था उसको घाटा लग जाता था दस रुपया, तो ये भी पूरी तरह से हास्यास्पद था प्यारे बच्चों, दस रुपये का घाटा लग जा रहा था और यह भी इस तरह से संभव नहीं हो पा रहा था, ठीक ना। एक बराबर में तोल दिया, एक का किलो एक का किलो तो करके बराबर वजन में तोल दिया, लेकिन क्या हो रहा था यहाँ पे, वो इसका दाम अलग था, इसका दाम अलग था प्यारे बच्चों, ये भी इसके वजह से, इस वजह से यह नहीं चल पाया। क्लियर है, ये भी हास्यास्पद था, हँसी वाला बात था, ठीक ना। क्लियर है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रत्यक्ष कर, प्रत्यक्ष कर को उदाहरण सहित समझाइए। देखिए कर दो प्रकार का होता है, एक होता है प्रत्यक्ष कर और दूसरा कर, कर होता है अप्रत्यक्ष कर। आपको सेट वन में मैं पहले से समझा चुका हूं, ठीक ना। तो प्रत्यक्ष कर वह कर को कहते हैं जो आप किसी के ऊपर स्थानांतरित नहीं कर सकते हैं, वो आप पर लग गया तो आप ही को देना पड़ेगा, ठीक ना। मान के चलते हैं प्रत्यक्ष कर का एग्जाम्पल क्या है यहाँ पे, आयकर। आयकर मतलब जो आप कमाते हैं उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। सरकार का नियम क्या है, पांच लाख से अगर आप ज्यादा कमाएंगे प्यारे बच्चों, पांच लाख से, ठीक ना, पांच लाख से अगर आप ज्यादा कमाइएगा तो आपको पांच प्रतिशत का टैक्स देना पड़ेगा। पांच लाख में पांच प्रतिशत कितना हो गया, पच्चीस हजार हो गया, तो पच्चीस हजार सरकार को टैक्स देना पड़ेगा। तो ये दूसरे के ऊपर हम हस्तांतरित कर सकते हैं क्या, इसको दूसरे के ऊपर ठेल सकते हैं कि नहीं भैया मेरा कर आप दे दो, क्योंकि आप ही कमा रहे हैं तो आप ही को देना पड़ेगा। क्लियर है आप लोग, जो कमा रहे हैं उसी को देना पड़ेगा, तो इसको दूसरे के ऊपर स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है। आप समझिएगा अप्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, अप्रत्यक्ष कर कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। इसका मतलब ये हो गया जो वस्तुओं के ऊपर कर लगाया जाता है, इसका मतलब ये कि आप दूसरे के ऊपर हस्तांतरित कर सकते हैं कि ये मान के चलते हैं कोई भी वस्तुओं पर जो टैक्स लगाया जाता है, ठीक ना, मान के चलते कोई किताब खरीदा, किताब पर 20% का टैक्स है प्यारे बच्चों, मान के चलते किताब, किताब का अस्सी रुपया, इसका 20% कितना हो गया, छियानवे, सोलह रुपया हो गया, ठीक ना, तो इसका रेट कितना हो गया, छियानवे रुपया टैक्स हो गया। तो ये सोलह रुपया जो बना रहा है किताब उसको देना पड़ेगा क्या, नहीं, ये जो, जो खरीदेगा उसको देना पड़ेगा यह, यह टैक्स, ठीक ना। तो ये छियानवे रुपये में तो बेचेगा, अस्सी रुपये में तो नहीं बेचेगा टैक्स। देखिए ये छियानवे रुपया में बेचेगा। देखिए आप लोगों ने देखेगा, देखा हुआ किसी वस्तु में लिखा, लिखा, लिखा हुआ रहता है ऑल टैक्स इंक्लूडेड, जितना टैक्स लगा रहता है प्यारे बच्चों वो सब जोड़ के वो दाम आपसे लेता है। ये, ये दूसरे के ऊपर हस्तांतरित किया जाता है प्यारे बच्चों, ठेल दिया जाता है। मान के चलते हैं आपसे हम खरीदे छियानवे रुपया में, अब छियानवे रुपया पर फिर टैक्स लगा, तो ये टैक्स हम नहीं देंगे, ये जो टैक्स लगा फिर इसमें जोड़ के ये जो खरीदेगा उसको देना पड़ेगा। वो क्या हो गया, अप्रत्यक्ष कर, डायरेक्ट रूप से नहीं इनडायरेक्ट रूप से आप पर कर लग रहा है। और डायरेक्ट रूप से लग रहा है वो क्या, आयकर, ब्याज कर, संपत्ति कर, निगम कर, ये सब क्या हो जाते हैं, इनडायरेक्ट डायरेक्ट टैक्स हो जाते हैं। वही यहाँ पे लिखा हुआ है प्रत्यक्ष कर, यहाँ पे होगा वे कर हैं जिनमें व्यक्तियों की संपत्ति तथा आय पर लगाया जाता है, इसका भुगतान उसी व्यक्ति के द्वारा किया जाता है जिन पर उसे लगाया जाता है, उसी को करना पड़ेगा जिन पर यह टैक्स लगाया जाता है, ठीक ना। प्रत्यक्ष कर आवश्यक रूप से चुकाने पड़ते हैं, जिन पर यह लगाया जाता है उसे आवश्यक रूप से वही चुकाएगा, दूसरा इसे नहीं चुकाया जा सकता है। इसका एग्जाम्पल यहाँ पे दे दिया है, उदाहरण यहाँ पे हम लोगों ने दे दिया है, लिख लीजिएगा। उसके बाद है स्टॉक एवं प्रवाह चर को परिभाषित कीजिए, ठीक ना। स्टॉक एवं प्रवाह चर को परिभाषित करना है, यानी कि दोनों के बीच को अंतर लिखना है। देखिए स्टॉक यहाँ पे मैंने लिख दिया है, स्टॉक का अर्थ क्या होता है पहले वो समझिए। स्टॉक का अर्थ किसी एक विशेष समय बिंदु पर मापी गई जाने वाली आर्थिक चर से है। मान के चलते हैं एक टंकी पर, एक टंकी पर यहाँ पे इतना पानी है, तो पानी भर रहे हैं तो एक समय आठ बजे इतना पानी था, ठीक ना, पानी भर रहे हैं आठ बजे, आठ बजे पर एक समय निश्चित बिंदु यहाँ पे बात कर रहा है, ठीक ना, निश्चित बिंदु में कितना था, दस लीटर ये टंकी में पानी है प्यारे बच्चों, दस लीटर पानी में, तो यह क्या कहेंगे, दस लीटर एक स्टॉक है इस टंकी में पानी प्यारे बच्चों। अब हम लोग प्रवाह को भी जानेंगे, पहले ये हो गया स्टॉक, ठीक ना। देखिए स्टॉक कोई सीमा का परिमाप नहीं होता है, कोई समय का परिमाप नहीं होता है, ठीक ना। स्टॉक एक, एक स्थैतिक अवधारणा है, मतलब फिक्स अवधारणा है, ये बदलने वाला नहीं है स्टॉक, ठीक ना। और प्रवाह क्या होता है, बदल जाता है। जैसे आप समझ सकते हैं एक तालाब का पानी, एक तालाब का पानी बदलेगा क्या, ये क्या हो गया, स्टॉक हो गया, फिक्स कर दिया है, क्लियर है। इसका एग्जाम्पल मैंने और आगे यहाँ पे लिखा है। देखिए उदाहरण के लिए मुद्रा का परिमाप, धन, गोदाम में रखे गेहूं की मात्रा, ये बदल सकता है क्या, गोदाम में रखे गेहूं की मात्रा नहीं बदल सकता। टंकी में रखे पानी, टंकी में रखे पानी बदल सकता है क्या, नहीं, नहीं बदल सकता है, ये क्या हो गया, स्टॉक हो गया। नहीं करते हैं कितना स्टॉक माल है रे, हो गया स्टॉक, वही स्टॉक यहाँ पे है। अब दूसरा है प्रवाह। प्रवाह का अर्थ एक आर्थिक चर की वह मात्रा है जिसमें, जिसे किसी समय अवधि के दौरान मापा जाता है। समय अवधि के दौरान मापा जाता है कि यहाँ से आठ बजे से नौ बजे तक, आठ बजे से नौ बजे तक दस लीटर पानी रहेगा, ठीक है ना। इस तरह से दस लीटर नहीं, दस से बीस लीटर पानी हो सकता है। दस से आठ से नौ बजे तक दस से बीस लीटर पानी हो सकता है। इसी को क्या कहते हैं, प्रवाह कहा जाता है। क्लियर है आप लोग यहाँ तक? देखिए प्रवाह समय परिणाम होता है जिसे प्रति घंटा, प्रति दिन, प्रति मास। स्पीड देखिए, स्पीड क्या हो गया, प्रवाह हो गया। स्पीड क्या करते हैं, प्रति किलोमीटर घंटा नापते हैं हम लोग, प्रति मीटर सेकंड नापते हैं। जिसे प्रति में नापेंगे वो क्या हो जाएगा, प्रवाह हो जाएगा। देखिए एग्जाम्पल, प्रवाह एक गंतव्य अवधारणा है। उदाहरण के लिए आप लोग यहाँ पे समझ सकते हैं निवेश, आप निवेश हो गया, उसके बाद हो गया आय। आय क्या होता है, बढ़ते घटते रहता है, यानी कि इस तरह का नहीं कहते हैं कि 2012 में मेरा आय कितना था, 10,000 से 20,000 था, क्या था, 10,000 पर मंथ था, 10,000 पर साल, इस तरह से था, इसको नापते हैं। उसके बाद नदी में जल, नदी में जल, नदी में जल जो है प्यारे बच्चों वो किस अनुपात से बढ़ रहा है ये भी हम लोग कर सकते हैं। ये क्या हो जाएगा, प्रवाह आपका हो जाएगा। क्लियर है आपको यहाँ तक? अब समष्टि अर्थशास्त्र का अर्थ समझाना है, पहले दो नंबर में था, यहाँ पे तीन नंबर में है, तो यहाँ पे थोड़ा बड़ा करके आपको लिखना पड़ेगा। देखिएगा समष्टि अंग्रेजी भाषा, इतना आपको लिखना है, ठीक ना प्यारे बच्चों, कौन से भाषा से लिया गया है, इसका अर्थ क्या होता है, ये आपको लिखना पड़ेगा। समष्टि अंग्रेजी भाषा माइक्रो का हिंदी रूपांतरण है, जो खुद देखिए ये माइक्रो जो इंग्लिश है ना प्यारे बच्चों, वो खुद ग्रीक भाषा से बना है। कौन से ग्रीक भाषा से बना हुआ है, कौन से वर्ड से, ग्रीक भाषा के माइक्रो से बना हुआ है, जिसका शाब्दिक अर्थ विस्तृत या बड़ा होता है, अर्थात इसके अंतर्गत अथवा अर्थव्यवस्था के बड़े-बड़े रूपों एवं समूहों का अध्ययन करता है। क्लियर है आप लोग? अंग्रेजी भाषा के माइक्रो से इस तरह से लिखिएगा ना तो तीन नंबर आपका कोई नहीं काटने वाला है। अंग्रेजी भाषा के माइक्रो का हिंदी रूपांतरण है जो खुद ग्रीक भाषा के माइक्रो से बना हुआ है, ठीक ना, ए, जिसका शाब्दिक अर्थ बड़ा होता है, अर्थात इसके अंतर्गत बड़े-बड़े रूपों का और समूहों का अध्ययन किया जाता है। देखिए इसका एग्जाम्पल दिया हुआ किसका किसका अध्ययन हम लोग करते हैं। किसी देश की राष्ट्रीय आय, किसी देश की राष्ट्रीय आय, बेरोजगारी का राष्ट्रीय स्तर पर बेरोजगारी का स्तर, राष्ट्रीय की, राष्ट्र की कुल उत्पादन, यहाँ पे राष्ट्र होगा, राष्ट्र की कुल उत्पादन, मुद्रा स्फीति यानी कि मनी इन्फ्लेशन इत्यादि का अध्ययन किया जाता है। अर्थात इसके अंतर्गत अर्थव्यवस्था की ऐसी रूपों का अध्ययन किया जाता है जिसका संबंध संपूर्ण अर्थव्यवस्था से हो। इतना आप लिख दीजिएगा, तीन नंबर मिल जाएगा। क्लियर है? यहाँ पे समय समग्र, यहाँ पे समग्र होगा, ठीक ना, समग्र, यहाँ पे समग्र होगा, ठीक ना, समग्र, यहाँ पे समग्र होगा, ठीक ना, समग्र समय नहीं, समग्र मांग के घटकों को यहाँ पे लिखना है। कौन कौन से घटक है प्यारे बच्चों? देखिए इतना टाइपिंग इस तरह से नहीं हो पाता, इस तरह से जहाँ पे किताब में जिस तरह से दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे किताब में जो दिया हुआ है प्यारे बच्चों, मैं आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझा दूँगा। देखिएगा प्यारे बच्चों, पहले आप लोग समझिए कि समग्र मांग किसे कहते हैं। किसी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं अथवा सेवाओं के कुल मांग का समग्र मांग कहते हैं। देखिए पहले भी समग्र मांग दो नंबर में भी था प्यारे बच्चों। देखिए किसी अर्थव्यवस्था में सभी व्यक्तियों के द्वारा एक साल में जो मांग किया जाता है ना, सभी व्यक्तियों के द्वारा जो एक साल में मांग किया जाता है प्यारे बच्चों, उसी को क्या कहते हैं? समग्र मांग यानी कि संपूर्ण मांग कहा जाता है। देखिए इसका एग्जाम्पल देखिए क्या है, वस्तुओं तथा सेवाओं, वस्तुओं तथा, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, हम्म, वस्तुओं तथा सेवाओं की मांग तथा मांग उपभोग तथा निवेश के लिए की जाती है। ये किसका एग्जाम्पल हो गया। किसी अर्थव्यवस्था में समग्र मांग उसके कुल व्यय के प्रकट करता है, यानी कि मांग करेंगे तो क्या होगा, खर्च तो होगा, तो समग्र मांग क्या करता है, जितना मांग करेंगे तो उस पर खर्च तो होगा ना प्यारे बच्चों, फ्री फ्री में कोई तो नहीं देगा, तो वही हो गया, जितना मांग किए, जितना दाम मांग किए प्यारे बच्चों, इससे क्या होता है, कुल व्यय को भी प्रकट करता है। मांग जितना किए उससे कुल व्यय भी प्रकट हो रहा है, ठीक ना। मांग करने पर खर्च होता है तो कुल खर्च भी हो रहा है, तो उसी को प्रकट किया जाता है। देखिए अर्थात ये आप जरूर लिखिएगा, ठीक ना, ये आप जरूर लिखिएगा इस तरह से अंडरलाइन करके घेर के, समग्र मांग इक्वल टू कुल व्यय। देखिए अब समग्र मांग यानी कि कह सकते हैं समग्र मांग को कुल व्यय कह सकते हैं, क्योंकि दोनों बराबर हुआ, जितना मांग करेंगे पैसा देना पड़ेगा और उतना ही खर्च होगा। समझ गए यहाँ तक। तो कुल इसके संगठक क्या क्या है, निम्नलिखित है। देखिए परिवार है तो व्यक्तिगत उपभोग, इसको क्या किससे दर्शाएँगे, सी से। निजी निवेश मांग, तीसरा है सरकारी व्यय द्वारा वस्तुओं एवं सेवाओं की मांग, शुद्ध निर्यात की मांग, इसके घटक हैं, इस इतना इतना मांग होता है प्यारे बच्चों। तो समग्र मांग में इसमें सारा कुछ जोड़ देंगे प्यारे बच्चों तो क्या आ जाएगा, इसका ये फॉर्मूला निकल जाएगा कुल व्यय का, ठीक ना। तो देखिए समग्र मांग इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी ये व्यक्तिगत उपभोग और मांग हो जाएगा, और क्या होगा, निजी निवेश मांग हो जाएगा आई, इन सबको जोड़ देना यहाँ पे तो क्या आ जाएगा, ये समग्र मांग आ जाएगा, आ जाएगा और इसको क्या कहेंगे, कुल व्यय करेंगे। मांग करेंगे तो खर्चा करना पड़ेगा, खर्चा करना पड़ेगा तो सभी को जोड़ देंगे, सभी खर्च को जोड़ देंगे तो कुल खर्चा आ जाएगा, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे और क्या लिखा हुआ है, दो क्षेत्र की अर्थव्यवस्था में अगर सर, सरकारी व्यय जी तथा शुद्ध निर्यात एक्स माइनस एम को शामिल नहीं किया जाए तो समग्र मांग, आगे हम लोग सरकारी व्यय वस्तुओं और सेवाओं की मांग जी और शुद्ध निर्यात मांग को शामिल नहीं करेंगे तब इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, इसका ऑल डिमांड का फार्मूला क्या हो जाएगा, सी प्लस आई, खाली यही ला जुड़ेगा, ठीक ना, equal to C plus I equal to क्या होगा, समग्र मांग इक्वल टू, तब यही हो जाएगा कुल मांग। सी प्लस आई को प्रभावपूर्ण मांग भी कहते हैं, यानी कि जिसमें वह मांग जिसमें सिर्फ व्यक्तिगत उपभोग मांग को जोड़ा और निजी मांग को जोड़ा जाता है, वह मांग जिसमें पारिवारिक उपभोग मांग या तो व्यक्तिगत उपभोग मांग प्लस निजी निवेश मांग को जोड़ा जाता है, उसे क्या कहेंगे हम लोग, प्रभावपूर्ण मांग भी कहा जाता है। और इतना सब जोड़ेंगे, इतना सब जोड़ेंगे प्यारे बच्चों, ये सब यहाँ पे जितना दिया हुआ है, यहाँ पे जितना दिया हुआ है तो इतना सब जोड़ेंगे तब समग्र मांग कहेंगे। और समग्र मांग में और खाली ये दोनों जोड़ेंगे तो इससे प्रभावपूर्ण मांग भी कहा जाएगा, ठीक है, क्लियर है आप लोग यहाँ तक। नेक्स्ट है भुगतान शेष के चालू खातों के घटकों को लिखिए। देखिए पहले चालू खाता किसको कहते हैं वो समझिए। चालू खाता वह खाता है जिसमें वस्तुओं एवं सेवाओं के आयात और निर्यात एवं एक पक्षीय भुगतान का हिसाब किताब रखा जाता है। किसको? एक पक्षीय भुगतान के हिसाब किताब रखा जाता है। देखिए आप लोगों ने जो खाता खुलाया होगा वो क्या है, वो चालू खाता है, मतलब लेन देन करते रहते हैं। क्या करते हैं, लेन देन करते रहते हैं, उसी को क्या कहता है, उसी हिसाब, वही जो खाता रखते हैं खाता में हिसाब रखा जाता है, उसी को क्या कहा जाता है, चालू खाता कहा जाता है, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए चालू खाता के निम्नलिखित घटक हैं, वस्तुओं अथवा निर्यात तथा वस्तुओं का निर्यात तथा आयात, जिस देखिए अथवा दृश्य मध्य, जिसे हम लोग दृश्य मध्य मतलब जिस वस्तु को हम लोग देख सकते हैं, ये हो गया इसका घटक। सेवाओं का निर्यात तथा आयात, सेवाओं का निर्यात तथा आयात अथवा अदृश्य मध्य। देखिए सेवाओं को हम लोग नहीं देख सकते हैं, क्या कर रहा है, मान के चले हम यहाँ कोई व्यक्ति आपको पढ़ा रहा है तो क्या कर रहा है, पैसा उसको दे रहे हैं, वो वस्तु तो आपको कुछ नहीं दे रहा है, सेवा दे रहा है, तो वही क्या हो गया, जो ये अदृश्य मध्य हो गई। क्लियर आते। तीसरा इसका क्या हो गया प्यारे बच्चों, एक देश से दूसरे देश के एक पक्षीय अंतरण, ये हो गया आपका तीसरा प्यारे बच्चों। क्लियर है आप लोग यहाँ तक। तो आपका सेकेंड सेशन सेक्शन बी भी खत्म हो गया। अब सेक्शन सी देखते हैं। देखिए प्यारे बच्चों सेक्शन सी को यहाँ पे वीडियो बहुत ही लंबा हो रहा है, ठीक ना, तो वीडियो बहुत ही लंबा हो रहा है प्यारे बच्चों, तो आप लोग सेक्शन बी आपका नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू में आएगा, और क्योंकि उसमें और भी ज्यादा लंबा लंबा रहता है, पांच प्रश्न आता है और पांच पांच नंबर का रहता है, तो वो भी बीस पच्चीस मिनट का वीडियो बन जाता है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपका पार्ट टू आएगा, जिसमें पंद्रह से लेकर के उन्नीस तक से, पंद्रह से लेकर के उन्नीस तक के प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करेंगे। अभी कुछ देर बाद आपका हिस्ट्री का, हिस्ट्री का सेट थ्री अपलोड होगा प्यारे बच्चों, और जियोग्राफी का सेट टू अपलोड होगा, ठीक ना, और हिंदी का भी अपलोड हो जाएगा सेट वन को, हिंदी कोर का सेट वन और हिंदी कोर का सेट टू, आज सॉरी हिंदी एच का यानी कि हिंदी इलेक्टिव का सेट टू भी अपलोड हो जाएगा। तो चैनल पे आप नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, इसे पूरा होने दीजिए, ठीक ना, इसे पूरा होने दीजिए, टेलीग्राम ग्रुप में इसका पीडीएफ दे देंगे। तो वीडियो को दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि मुझे भी मन लगे, ठीक ना, तो ज्यादा व्यू आएगा तो और ज्यादा मन लगेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग रिवीजन के लिए धन्यवाद।